दोस्तों किसी भी पुरुष की पौरुष शक्ती उसके स्वास्थे पर निर्भर करती है इसलिए जरूरी है कि शरीर की किसी भी प्रकार की समस्या का उपचार समय पर करने के लिए उच्चित उपाय अपनाय जाएं कई पुरुषों को स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए भी काफी समस्या का सामना करना पड़ता है लेकिन हम उनके लिए यहाँ पर कुछ खास पूंट्स और टिप्स बताने जा रहे हैं जो वह बड़ी आसानी से इस्तिमाल कर सकते हैं मसूर डाल में फोलिक एसिद पाया जाता है जो पुरुषों की प्रजननक्षमता के लिए काफी एक्टिव रूप से कार्य करता है आप चाहे तो इस डाल को अपने लंच में या फिर दिन में शामिल कर सकते हैं वही, कई लोग स्पर्म मोटिलिटी के लिए इस डाल का पानी पीना भी काफी पसंद करते हैं जिनके लिए यह सकारात्मक परिनाम दिखा सकता है आश्वगंधा एक आयूरवेदिक जड़ी बूटी होती है जो पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है आयूरवेद में इसके उपचार से हुने वाले कई सारे फायदों पर परियाप चर्चा भी उपलब्ध है वही, जिन पुरुषों में लोग स्पर्म काउंट की समस्या है वे अश्वगंधा का सेवन करके इसे बड़ी आसानी से बढ़ा सकते हैं जिन्त के स्रोत वाले खाद्य पदार्थों का सेवन करने के कारण भी शुक्रानूओं की संख्या बढ़ सकती है इन खाद्य पदार्थों में प्रमुक रूप से बीम्स, ओत्स, तिल, मूनफली लहसुन जैसे फूर्थ शामिल है इन्हें आप अपने भोजन में अलग-अलग प्रकार से शामिल करके स्पर्म काउंट बढ़ाने का फादा पा सकते हैं यह खाद्य पदार्थ आपको ग्रॉसरी शॉप पर भी बड़ी आसानी से मिल जाएंगे केला एक ऐसा फल है जो लगभग सभी लोगों के द्वारा कभी न कभी जरूर खाया जाता है सस्ते दाम में और आसानी से उपलब्ध हो जाने के कारण यह आपको किसी भी फल की दुकान पर मिल जाएगा शुक्रानों की संख्या बढ़ाने के लिए केले का सेवन अगर नियमित रूप से किया जाए तो उसका फाइदा को खुद ही महसूस होने लगेगा दिन्भर की एनजी प्राप्त करने के लिए भी आपकेले का सेवन रोजाना कर सकते हैं डाक् चोकलेट के पाउडर को अगर आप दूर के साथ हस्तिमाल करते हैं तो यह سपर्म काउंट बढ़ाने में सकारात्मक परिनाम दिखाएगा डाक चॉकलेट में टेस्टोस्टेरोन हॉमोन बढ़ाने का गुन पाया जाता है जो स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए महत्वपून भूमिका निभाता है इसलिए शुक्राणूओं की संख्या बढ़ाने की चाहत रखने वाले पुरुष डाक चॉकलेट का सेवन भी नियमित रूप से कर सकते हैं बैरीज कई प्रकार की होती हैं जैसे ब्लूबेरी, स्ट्रॉबेरी, क्रेंबेरी और ब्लेक बैरी इन बैरीज का सेवन करने से भी स्पर्म को बढ़ाने में काफी मदद मिलती है इतना ही नहीं, अगर आप इन बैरीज का नियमित रूप से सेवन करते हैं तो इससे स्पर्म मोटिलिटी में भी सक्रिय रूप से सुधार देखने को मिल सकता है आप इन ही स्मूदी के रूप में भी पी सकते हैं हरी पॉष्टिक सब्जियों में शतावरी का नाम प्रमुक रूप से गिना जाता है और इसका कारण यह है कि इसमें पॉष्टिक तत्वों का भंदार छिपा हुआ है सब्ताह में अगर तीन से चार बार शतावरी की सब्जी का उप्योग आप अपनी डायत में कर रहे हैं तो यह काफी हद तक स्पर्म काउंट बढ़ाने में आपकी मदद कर सकती है